हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल Gyan ka pitara में। दोस्तों आज हम देखेंगे Jaiw wiwidhta का अगला पार्ट, पार्ट टू, जिसमें आज हम देखेंगे पादप जगत के वर्गीकरण के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में मैं केवल पादप जगत के वर्गीकरण को डिस्क्राइब करूंगा। इसके पश्चात हम जंतु जगत को देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि पार्ट थ्री होगा, उसको भी जल्दी ही अपलोड कर दूंगा। चलिए दोस्तों देखते हैं कि पादप जगत का वर्गीकरण कैसे किया गया है। तो दोस्तों पादप जगत के वर्गीकरण में हम देखते हैं तो पहला दिया जाता है अपुष्पोद्भिद पादप। अपुष्पोद्भिद पादप कहने का मतलब है जिनके जननांग जो हैं प्रत्यक्ष नहीं होते हैं, इनमें बीज का निर्माण नहीं होता है। अपुष्पोद्भिद कहने का मतलब है इनमें बीज का निर्माण नहीं होगा और इनके जो जनन अंग होते हैं वे अप्रत्यक्ष रहते हैं। इसके अंतर्गत हम विभिन्न भागों में इनको डिवाइड करते हैं। दोस्तों ये भाग है थैलीफाइटा, पहला पार्ट है इसका थैलीफाइटा। थैलीफाइटा में क्या देखते हैं, ये सामान्यतः क्या होते हैं, थैलीफाइटा जो है शैवाल होते हैं दोस्तों। इनमें जड़ हो गया, शरीर में जड़ हो गया, तना हो गया, पत्ती हो गया, इस प्रकार में ये जो इनके शरीर हैं वह विभेदित नहीं होते, यानी कि जड़, तना, पत्ती ये सब हम इसमें नहीं देखते या नहीं दिखाई देता है। इनमें भोज्य पदार्थ मुख्यतः स्टार्च के रूप में होता है। भोज्य पदार्थ किस रूप में होता है, स्टार्च के रूप में होता है। इनमें संवहन ऊतक जो है अनुपस्थित होता है। इसके अलावा इनमें अलैंगिक जनन पाया जाता है। ये सब थैलीफाइटा के गुण हैं दोस्तों। अलैंगिक जनन पाया जाता है। लैंगिक जनन के लिए इनमें क्या किया जाएगा, एकल कोशिकीय चल बीजाणु द्वारा इनमें लैंगिक जनन होगा। इनमें अलैंगिक जनन होता है। अगर लैंगिक जनन की हम बात करते हैं तो एकल कोशिकीय चल बीजाणुओं के द्वारा इनमें लैंगिक जनन होगा। इसके अलावा ये युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा सीधे ही संतति को जन्म देता है। युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन यानी ये खुद में विभाजित हो जाते हैं और संतति पादप को जन्म देते हैं। इसके उदाहरण में दोस्तों स्पाइरोगायरा, अल्बा, कारा और यूलोथ्रिक्स पौधे आते हैं। स्पाइरोगायरा, अल्बा, कारा और यूलोथ्रिक्स थैलीफाइटा के उदाहरण हैं। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट पोर्शन है बायोफाइटा। बायोफाइटा देखिए दोस्तों ये उभयचर प्रकार के हैं, यानी कि जल और थल दोनों में ही इनका अस्तित्व रह सकता है। अब ये देखिए स्थल में तो ये निवास करते हैं, यानी कि स्थल में ये रहते हैं, जबकि अपने लैंगिक जनन के लिए जल पर निर्भर होते हैं, यानी कि इनका जो जनन होता है वह जल में होता है। नेक्स्ट है ये पाद, पादप शरीर जो है सुकाय होते हैं। सुकाय, सुकाय के समान इनका जो है शरीर होता है। ये स्वपोषी प्रकार के होते हैं, यानी कि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ये नम, ठंडे और छायादार जगहों पे उगते हैं। इसके अलावा इनमें वास्तविक जड़ का अभाव होता है, केवल मूलाभास पाए जाते हैं। मूलाभास कहने का मतलब इनमें जो है जड़ एक्चुअल में नहीं होते हैं, उनके स्थान पर कुछ उसके जो है हिस्से ही होते हैं। उसके अलावा ये युग्मोद्भिद प्रकार के पादप होते हैं, युग्म कोद्भिद प्रकार के पादप होते हैं। इसके अलावा दोस्तों बहुकोशिकी प्रकार का जननांग इसमें पाया जाता है, बहुकोशिकी जननांग पाया जाता है। इनमें जो है निषेचन के पश्चात जो है भ्रूण जो है निर्मित होता है। निषेचन के पश्चात क्या होता है, इनमें भ्रूण होता है। इसके उदाहरण है दोस्तों लिवर, वार्टस, मांस इत्यादि। ये पौधे जो है लिवर, वार्टस, मांस इस श्रेणी में आते हैं, बायोफाइटा की श्रेणी में ये आते हैं। नेक्स्ट टाइप है दोस्तों टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा जो है दोस्तों ये दारू और पोषवाह विकसित होते हैं, दारूबाह और पोषवाह विकसित होते हैं। उसके अलावा पादप में शरीर में जो है जड़, तना, पत्ती जैसे संरचना पाया जाता है। हम सूर्य थैलीफाइटा में देखें जड़, तना, पत्ती जैसे कोई भी चीज़ नहीं पाया जाता है, लेकिन टेरिडोफाइटा में ये तीनों पाए जाते हैं, शरीर, जड़, तना, पत्ती। लेकिन हम जो सिंपल जड़, तना और पत्ती देखते हैं उनसे ये क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, उस टाइप के नहीं होते हैं, उनसे कुछ अलग होते हैं। उसके अलावा ये मुख्यतः स्थलीय होते हैं और बीजाणुद्भिद होते हैं, यानी कि बीजाणु, बीजाणु से बीज से पैदा होने वाले होते हैं। टेरिडोफाइटा जो है ये स्थलीय होते हैं, बीजाणुद्भिद होते हैं। उसके अलावा ये संवहनी अपुष्पोद्भिद भी होते हैं, संवहनी होते हैं और अपुष्पोद्भिद होते हैं। उसके अलावा निषेचित अंडे जो होते हैं वो कहाँ विकसित होते हैं दोस्तों, इसमें भी इस केस में भ्रूण में ही विकसित होते हैं। इसके उदाहरण देखते हैं तो मार्सिलिया, फर्न, हॉर्सटेल और क्लब मास, ये पौधे जो है टेरिडोफाइटा में आते हैं। टेरिडोफाइटा श्रेणी में कौन से आते हैं, मार्सिलिया, फर्न, हॉर्सटेल और क्लब मास, ये जो है इसमें आते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों पुष्पोद्भिद पादप। पुष्पोद्भिद पादप कहने का मतलब है दोस्तों जो बीन का निर्माण करते हैं, बीज का निर्माण करते हैं। इनके जो जनन ऊतक होते हैं वो पूर्णतया विकसित होते हैं और उनको हम विभेदित कर सकते हैं, यानी कि उनमें जो है हम विभाजन कर सकते हैं। उसके अलावा इनमें जो है भ्रूण के साथ साथ ही खाद्य पदार्थ जो क्या होता है संचित होता है और भ्रूण का विकास और अंकुरण जो है कि ये खाद्य पदार्थ क्या करते हैं, साथ देते हैं, यानी कि भ्रूण के विकास और अंकुरण में उपयोगी होता है ये जो खाद्य पदार्थ संचित उसमें रहता है। उसके अलावा इसको बीज की अवस्था पे हम डिवाइड करते हैं तो पहला इसमें प्रकार होता है दोस्तों आवृत अनावृत बीजी। अनावृत बीजी पादप, ये अनावृत बीजी पादप होते हैं, बहुवर्षीय और काष्ठ होते हैं। बहुवर्षीय कहने का मतलब है लंबे समय तक जो है इनका जीवन काल होता है और काष्ठ कहने का मतलब है इसमें लकड़ी की उपस्थिति पाई जाएगी, काष्ठी होते हैं और बहुवर्षीय होते हैं। बीजांड जो है नग्न अवस्था में रहते हैं, इस प्रकार से इन्हें नग्न बीजी भी कहा जाता है। इनका दूसरा नाम क्या है अनावृत बीजी का, नग्न बीजी। इनके और गुण पे हम नज़र डाल लेते हैं तो इनके पुष्पक्रम के स्थान पर शंकु लगे होते हैं। इसमें पुष्पक्रम नहीं पाए जाते हैं बल्कि शंकु लगे होते हैं, जिनमें विशेष प्रकार की पत्तियां पाई जाती हैं जिन्हें बीजाणुपर्ण कहते हैं।
ये सब जो है समूह में लगी होती है, यानी कि इकट्ठे होती है, बीजाणुपन इकट्ठे होती है। नर और मादा, इसमें नर और मादा जो है अलग अलग होंगे। उसके अलावा संवहन ऊतक पूर्णतया विकसित होंगे। संवहन ऊतक इसमें क्या होंगे, पूर्ण विकसित होते हैं दोस्तों। संवहन ऊतक के द्वारा जो है वाहिकाओं और पोषवाह में, संवहन ऊतक के द्वारा वाहिकाओं और पोषवाह में सकोशिकाओं का क्या होता है, अभाव होता है। इसके अलावा दोस्तों इनमें वास्तविक फल का निर्माण नहीं होता है, इसमें केवल परागण जो है वायु द्वारा, एयर के द्वारा इसमें जो है परागण होता है। इसके उदाहरण में देखिए दोस्तों, पाइनस होता है, साइकस आता है, सेड्रिस आता है और गिनको। पाइनस, साइकस, सेड्रिस और गिनको इसके उदाहरण हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला प्रकार है आवृत बीजी टाइप। आवृत बीजी टाइप जो है एकल वर्षीय, द्विवर्षीय या बहुवर्षीय हो सकते हैं, यानी कि एक साल वाला, दो साल वाला या फिर इससे ज़्यादा तक क्या हो सकता है। ये शाकीय हो सकता है या काष्ठीय हो सकता है, काष्ठ काष्ठ प्रकार का हो सकता है या शाक प्रकार का हो सकता है। इसमें पुष्प जो है दोस्तों स्पष्टतया होते हैं। ये एक लिंगी, द्विलिंगी दोनों प्रकार के हो सकते हैं। इसमें अंडाशय उपस्थित होता है। इसमें क्या रहता है, अंडाशय रहता है। यह इसके पुष्प उपस्थित रहता है जो एक लिंगी द्विलिंगी होता है। उसके अलावा निषेचन के पश्चात जो है इनमें फल का निर्माण होता है। निषेचन होता है उसके पश्चात इसमें फल का निर्माण होता है। बीज जो है हमेशा फल के अंदर होते हैं। आवृत बीजी पादप के ये सभी गुण हैं। उसके अलावा बीज पत्रों की संख्या के आधार पर इन्हें और दो भागों में हम विभक्त करते हैं। देख लेते हैं कौन कौन से दो भाग, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री। तो दोस्तों एक बीजपत्री कहने का मतलब है जिसमें केवल एक ही बीजपत्र हो। इसमें जो है पत्ती जो है समानांतर शिरा विन्यास में जमा हुआ होता है दोस्तों। उसके अलावा अपस्थानिक प्रकार के ये होते हैं। पुष्प जो है तृतीय होते हैं। उसके अलावा उदाहरण में गेहूं हो गया, मक्का हो गया, गन्ना, घास, ये सब जो है इसके एक बीजपत्री पादप के उदाहरण हैं। कौन कौन से, गेहूं हो गए, गन्ना हो गया, घास हो गया, मक्का हो गया, ये सब जो है एक बीजपत्री के उदाहरण हैं, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा सेकंड पार्ट है द्विबीजपत्री, जिसमें दो बीजपत्र होते हैं वह द्विबीजपत्री होते हैं। इसमें जालिकावत यानी कि नेट टाइप का होता है। इनका जो सिरा विन्यास होता है वह नेट टाइप का होता है, जबकि एक बीजपत्री का सिरा विन्यास कैसे होता है, पैरेलल होता है, समानांतर होता है। इसमें जो है नेट टाइप का होता है। उसके जो है जड़ें क्या होती है, मूसलावत होती है। मूसलावत कहने का मतलब है दोस्तों इसमें जड़ जो है मूल के रूप में होती है। इसके अलावा ये पंचतई होते हैं। पुष्प जो है पंचतई होते हैं। द्विबीजपत्री में पुष्प क्या होते हैं, पंचतई होते हैं। इसके उदाहरण है दोस्तों सरसों हो गया, सेब हो गया, आम, सूरजमुखी, मटर, चना हो गया, अरहर, अंगूर, पीपल, अमरूद इत्यादि जो है द्विबीजपत्री के उदाहरण हैं। तो दोस्तों ये हो गए आज के पादप को किस प्रकार से वर्गीकृत किया गया है जंतुओं के वर्गीकरण में हमने देखा। और आगे हम जीव जंतुओं के वर्गीकरण के बारे में भी अगले नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों मेरे चैनल पे बने रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच। और हाँ, आपके एग्ज़ाम्स के लिए ऑल द बेस्ट।